तेरे इस चेहरे को चांद सुनहरे को मैंने तो जिगर में उतारा। तो जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी शानदार वैकेंसीज के बारे में जानकारी देने जा रहा हूं जो कि पूरी तरीके से परमानेंट sarkari naukari है, पूरी तरीके से स्थायी भर्ती है। और ये जो वैकेंसी निकाली गई है ना, पूरी तरीके से ग्रुप सी के पदों पर यह भर्ती निकाली गई है, जिसके बारे में आज के इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने जा रहा हूँ। और जानते हैं इस वैकेंसी की बहुत सारी खासियत है दोस्तों, जो कि यहाँ पर मैंने लिख रखा है, बारी बारी से मैं आपको इसकी खासियत के बारे में जानकारी दूंगा। और देखिए अब आपके पास जानते हैं मात्र दो दिन का समय बचा है। अगर इस दो दिन के अंदर इस वैकेंसी के लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर ले गए तो ठीक है, अदरवाइज आप चाह करके भी बाद में फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाओगे। आपके पास जो है ये अंतिम मौका है। इस वैकेंसी को लेकर के मैंने सेपरेटेड वीडियो पहले भी बना रखा है जिसमें मैंने आपको सारी जानकारी दी थी। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है ना तो इस वीडियो को आप सभी लोग बिल्कुल अंत तक वॉच कीजिएगा। और जितने भी gds के कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहे हैं उनके लिए कहना चाहूँगा कि यार आप सभी लोग इस वैकेंसी में जरूर से जरूर अप्लाई कीजिएगा। क्वालिफिकेशन यहाँ पर मात्र दसवीं पास रखा गया है। इसमें ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट जो है इसमें आवेदन कर सकते हैं। gds में देखिए क्या होता है कि इसका कट ऑफ जो है वो बहुत ही ज़्यादा गया है। अभी आप सभी लोग ने देखा है ना, फर्स्ट मेरिट सूची में निन्यानवे हंड्रेड परसेंट वालों का यहाँ पर कट ऑफ गया है। लेकिन इस वैकेंसी में ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आपके हाई स्कूल में चालीस परसेंट अंक है ना, अगर आप एग्जाम क्वालिफाई कर लेते हो तो आपको sarkari naukari लेने से कोई भी नहीं रोक सकता है। सारा ए टू जेड जानकारी मैं आपको आज के वीडियो में देने वाला हूं। कौन कौन से लोग फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, क्या एज सैलरी सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाला है, सिलेबस के बारे में जानकारी दूंगा और उसके अलावा नोटिफिकेशन और अप्लाई लिंक भी मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूं। बशर्ते वीडियो को आप सभी लोग बिल्कुल अंत तक वॉच कीजिएगा और चैनल पर अगर आप सभी लोग पहली बार या फिर नए होना तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। काफ़ी सारे बच्चे जानते हैं क्या करते हैं कि वीडियो को स्किप कर करके देखते हैं। अगर स्किप कर करके देखोगे तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा और पूरा वीडियो को अगर आप लोग देखोगे ना तो मैं गारंटी लेता हूं सारी जानकारी आपको जो है समझ में आएगी, आपके मन में किसी प्रकार का कोई भी जो है क्वेरी नहीं रहेगा। तो दोस्तों आइए बिना समय गवाए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको इस वैकेंसी की खासियत बताऊँगा और उसके बाद बताऊँगा कि किस विभाग में ये वैकेंसी निकाली गई है। तो दोस्तों सबसे पहले नंबर वन की अगर मैं बात करूँगा तो सिंगल एग्जाम होगा, तीन पार्ट में यहाँ पर सिंगल एग्जाम होगा जो कि एक ही दिन करवाया जाएगा। बिल्कुल आसान सिलेबस है। सिलेबस के बारे में अभी मैं आपको जानकारी दूंगा। और सिलेबस में जानते हैं अगर आप थर्टी परसेंट अंक ले आते हो ना, तीनों पार्ट में थर्टी परसेंट अंक ले आते हो तो आप जो है आपका नाम मेरिट सूची में आ जाएगा और उसके बाद आप एग्जाम को क्वालिफाई कर ले जाओगे। बाद में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल का प्रोसेस जो है कराया जाएगा, जो कि मैं आपको आगे बताऊंगा। कंपटीशन दोस्तों यहाँ पर बहुत कम है इस वैकेंसी को लेकर के, क्योंकि ज़्यादातर कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि इस वैकेंसी के बारे में बिल्कुल भी नहीं जानते हैं। लगभग नब्बे परसेंट से ज़्यादा कैंडिडेट ऐसे होंगे ना जो कि इस वैकेंसी के बारे में मैं हकीकत बता रहा हूं नहीं जानते हैं। अगर आप तक ये वीडियो पहुंचा है ना तो इस वीडियो को आप सभी लोग बिल्कुल अंत तक वॉच करना और इस वैकेंसी में जरूर से जरूर अप्लाई करना। तीसरे नंबर की अगर मैं बात करूंगा तो इसमें ऑल इंडिया के मेल और फीमेल दोनों के दोनों कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें सैलरी आपको बहुत ही ज़बरदस्त मिलेगी, यानी कि लेवल वन के हिसाब से आपको जो सैलरी दी जाएगी ना, इन हैंड सैलरी आपको तकरीबन पैंतीस हज़ार के आसपास दिया जाएगा। साथ में इसमें आपको महंगाई भत्ता और भी अदर अलाउंसेस जो है जुड़ करके दिया जाएगा। अप्लाई फ़ी की अगर मैं बात करूँगा तो दोस्तों मात्र सौ रुपये पचास रुपये लगेंगे, वो मैं अभी आपको आगे बताऊँगा। काफ़ी सारे देखिए भर्तियाँ आती है, sarkari naukari आती है, जिसमें क्या होता है कि पाँच सौ, सात सौ, एक हज़ार रुपये आवेदन का शुल्क मांगा जाता है, जिससे क्या करते हैं बच्चे जो है उसमें आवेदन नहीं कर पाते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे मिडिल क्लास फैमिली से जो बच्चे बिलोंग करते हैं उनके पास हज़ार पाँच सौ रुपये नहीं होता है कि वो किसी फॉर्म के लिए आवेदन जो है कर सकेंगे। लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है, मात्र पचास रुपये सौ रुपये जो है आपका आवेदन शुल्क लगेगा। उसके अलावा छठ पाँचवें नंबर की अगर मैं बात करूँगा दोस्तों तो यहाँ पर किसी प्रकार का कोई भी फिजिकल क्राइटेरिया नहीं होगा, ना ही आपका हाइट चेक किया जाएगा, ना ही चेस्ट चेक किया जाएगा और ना ही यहाँ पर किसी प्रकार का आपका कोई रनिंग होगा। टाइपिंग टेस्ट भी यहाँ पर नहीं होगा। समझ लीजिए कि कितना अच्छा मौका आपको मिल रहा है, ना ही कोई फिजिकल क्राइटेरिया है और ना ही यहाँ पर किसी प्रकार का कोई टाइपिंग टेस्ट होगा। क्वालिफिकेशन दोस्तों यहाँ पर बहुत कम रखा गया है। ऑल इंडिया के सभी दसवीं पास कैंडिडेट जो है इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने ओपन बोर्ड से भी दसवीं की परीक्षा पास की हो ना तो भी जाकर के आप इस वैकेंसी में जो है आवेदन कर पाओगे। उसके अलावा दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस की अगर मैं बात करूंगा तो नॉन स्टॉप सिलेक्शन प्रोसेस है, तीन महीने के अंदर में। जी हाँ दोस्तों, तीन महीने के अंदर में जो है इसका सिलेक्शन प्रोसेस कंप्लीट कर लिया जाएगा। नॉन स्टॉप ये वैकेंसी होने वाली है। अब ये सारी चीज़ें तो ठीक है, मैंने आपको खासियत बता दिया इस वैकेंसी को लेकर के। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि किस विभाग में ये वैकेंसी निकल करके आई हुई है। तो दोस्तों विभाग की अगर मैं बात करूंगा ना तो स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग, यहां पर मैं लिख दे रहा हूं स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग में जो है दोस्तों ये भर्ती निकल करके आई हुई है। पद की अगर मैं बात करूंगा ना तो यहाँ पर फील्ड वर्कर, जी हाँ दोस्तों फील्ड वर्कर के पद पर यह भर्ती निकल करके आई हुई है, जिसका ऑनलाइन आवेदन इस वक्त जो है चल रहा है। नंबर ऑफ टोटल सीट की अगर मैं बात करूंगा तो पाँच सौ दस पदों पर यह भर्ती निकाली गई है। पूरी तरीके से ग्रुप सी के पदों पर भर्ती ये जारी की गई। यहाँ पर अगर मैं बात करूंगा एज की तो दोस्तों यहाँ पर जनरल ओबीसी के कैंडिडेट को अट्ठारह साल से लेकर के पैंतीस साल के बीच में एज होना चाहिए। साथ में आपको यहाँ पर एज में छूट भी दिया जाएगा। ओबीसी के जो कैंडिडेट है वे अड़तीस साल तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं और उसके अलावा एससी एसटी कैंडिडेट की अगर मैं बात करूंगा तो चालीस साल तक वे फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। वहीं पर पीएच हैंडीकैप की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो उनको जो है दस साल का एज में रिलैक्सेशन जो है यहाँ पर देखने को मिलेगा। देखिए दोस्तों, अगर आपने मेरी कल की वीडियो अगर नहीं देखी है ना तो कल की वीडियो जरूर देखिएगा। उसमें मैंने बताया है कि हाई कोर्ट में ग्रुप डी के पदों पर यानी कि चपरासी के पदों पर जो भर्ती आई हुई है ना, जिसमें कि अगर आप आठवीं पास हो, दसवीं पास हो या फिर बारहवीं पास हो तो आप सभी उसमें आवेदन कर सकते हैं। उसका ऑनलाइन आवेदन भी स्टार्ट हो चुका है। तो मेरी कल वाली वीडियो आप सभी लोग जरूर से जरूर देखिएगा। gds के पीछे इतना पागल मत हो जाइएगा कि अदर गवर्नमेंट वैकेंसीज को के बारे में आप लोग जो है सोचे ही ना, उसको देखे ही नहीं, ठीक है ना। उसको देखिए, उसको अच्छे से समझिए और उसमें जो है आवेदन भी कीजिए अगर आपके पास वो क्वालिफिकेशन है तो।
आइए अब आगे बढ़ते हैं। अप्लाई डेट की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो पिछले एक महीने से इसका ऑनलाइन आवेदन चल रहा है। 31 अगस्त 2024 ये लास्ट डेट होने वाला है। आज तारीख है 29 अगस्त, तो अभी आपके पास मात्र दो दिन का समय बचा है इसमें ऑनलाइन आवेदन करने के लिए। तभी मैंने यहाँ पर लिख रखा है कि अब आपके पास अंतिम मौका है, दो दिन का समय बचा है इसमें। अगर आप सभी लोग अप्लाई कर लेंगे तो ठीक है, अदरवाइज बाद में आप चाह करके भी फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाओगे। क्वालिफिकेशन जैसा कि मैंने आपको बता दिया है, सभी दसवीं पास ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फ़ी की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो अगर आप जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपका यहाँ पर मात्र सौ रुपये लगेगा। उसके अलावा एससी, एसटी कैटेगरी वालों का यहाँ पर पचास रुपये लगेगा। जितने भी पीएच हैंडीकैप कैंडिडेट हैं उनका यहाँ पर कोई भी पैसा नहीं लगेगा। आप सभी लोग बिल्कुल यहाँ पर निःशुल्क फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। चयन प्रक्रिया की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन में बताया गया है कि सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद दस्तावेज सत्यापन होगा यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, और उसके बाद आपका मेडिकल होगा। यानी कि तीन स्टेज में आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो कंप्लीट करा लिया जाएगा। यहाँ पर चयन प्रक्रिया जो है ना वो बिल्कुल आसान रखा गया है, किसी प्रकार का कोई भी फिजिकल नहीं होगा, टाइपिंग नहीं होगा, उसके अलावा स्किल टेस्ट के नाम पर कुछ नहीं होगा, इंटरव्यू वगैरह कुछ भी नहीं होगा। सिर्फ एक एग्जाम आप क्वालिफाई करो, उसके बाद सीधे sarkari naukari आप सभी लोग ले सकते हो। देखिए इस वैकेंसी की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो ये जो वैकेंसी निकाली गई है ना वो jssc की तरफ से निकाली गई है, यानी कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से ये वैकेंसी निकाली गई है। इसलिए जो आपका यहाँ पर जॉब लोकेशन होगा ना, जो जॉब लोकेशन आपका होगा वो झारखंड राज्य में होगा, यानी कि झारखंड राज्य में रह करके आपको ड्यूटी करना पड़ेगा। और जो आपका एग्जाम सेंटर पड़ेगा, दूसरे स्टेट से अगर आप वीडियो देख रहे हो, फॉर्म में अप्लाई करते हो, तो आपका जो एग्जाम सेंटर पड़ेगा ना वो भी आपका झारखंड राज्य में पड़ेगा। और आपको पता है कि झारखंड राज्य जो है बहुत ही अच्छा राज्य माना जाता है, ठीक है ना। उसके अलावा सैलरी की अगर मैं बात करूंगा तो अट्ठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार इन हैंड सैलरी आपको दिया जाएगा। जो लेवल वन के हिसाब से शुरुआती सैलरी इन हैंड जो दिया जाएगा ना वो मैंने आपको बता दिया था, यहाँ पर पैंतीस हज़ार रुपये आपको यहाँ पर सैलरी दिया जाएगा। इस वैकेंसी को लेकर के अप्लाई लिंक अगर आपको देखना है, उसके अलावा वेबसाइट पर विजिट करना है तो आप चले जाइएगा मेरे टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डाल रखा है, वहां पर जा करके आप जो है इसका अप्लाई लिंक भी देख सकते हो, उसके अलावा वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हो। अब दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा सिलेबस के बारे में कि यहाँ पर जो है किस किस सब्जेक्ट से यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाएगा और किस प्रकार से आप सभी लोग जो है इसमें तैयारी कर सकते हो। तो देखिए सिलेबस की अगर मैं बात करूंगा तो तीन पार्ट में आपका एग्जाम होगा। पार्ट वन की अगर मैं बात करूंगा तो इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन 120 होंगे, दो घंटे का समय दिया जाएगा, किसी प्रकार का कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है। कहने का मतलब यह है कि 120 क्वेश्चन आपको जो है यहाँ पर अटेम्प्ट करके आने हैं। अगर तुक्का भी लगाना पड़ जाए तो तुक्का भी लगा दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर निगेटिव मार्किंग नहीं है, नंबर आपका नहीं कटेगा। हिंदी की अगर मैं बात करूँगा तो हिंदी से अस्सी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके अलावा इंग्लिश की अगर मैं बात करूंगा तो इंग्लिश से यहाँ पर आपका चालीस क्वेश्चन पूछा जाएगा। मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स की अगर मैं बात करूंगा तो तीस परसेंट नंबर अगर आप लाओगे तब जाकर के पार्ट टू के एग्जाम को आप सभी लोग दे सकते हो। पार्ट टू की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो जनजातीय भाषा से आपका यहाँ पर सवाल पूछे जाएंगे। नंबर ऑफ टोटल क्वेश्चन की अगर मैं बात करूंगा तो जनजातीय भाषी से यहाँ पर आपके सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसके लिए कि दो घंटे का समय आपको दिया जाएगा और इसमें आपका निगेटिव मार्किंग रहेगा वन बाई थ्री का, ठीक है ना। यानी कि इसमें आप सभी लोग सोच समझ करके जो है सॉल्व कीजिएगा। अब जनजातीय भाषा का मतलब यह है कि जितने भी कैंडिडेट झारखंड से बिलोंग करते हैं ना, उनके लिए मैं बताना चाहता हूं, जैसे कि हिंदी हो गया, अंग्रेजी हो गया, उसके अलावा संस्कृत हो गया, संथाली हो गया, खोरठा, नागपुरी, खड़िया, ये सभी लैंग्वेज जो है उनमें से किसी एक लैंग्वेज का आपको चुनाव करना पड़ेगा। तो अगर मान लीजिए कि बाकी का लैंग्वेज आपको नहीं आता है, जैसे कि नागपुरी, खोरठा, संथाली, संस्कृत, खड़िया आपको नहीं आता है, तो नॉर्मल आप जो है यहाँ पर हिंदी चूज़ कर सकते हो। आपका अगर कमांड अंग्रेजी में है तो आप यहाँ पर अंग्रेजी भी चूज़ कर सकते हो, जिससे नंबर ऑफ टोटल क्वेश्चन जो है सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके अलावा दोस्तों पार्ट थ्री की अगर मैं बात करूंगा तो यहाँ पर आपका जो है सामान्य ज्ञान से क्वेश्चन पूछा जाएगा। यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ, सामान्य ज्ञान से क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें नंबर ऑफ टोटल क्वेश्चन जो है एक सौ बीस होंगे। दो घंटे का समय आपको दिया जाएगा और जो निगेटिव मार्किंग आपका रहेगा वो रहेगा वन बाई थ्री का। सर ये बताइए कौन कौन से सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछा जाएगा? तो दोस्तों जनरल अवेयरनेस से यहाँ पर आपके चालीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके अलावा झारखंड जीके से स्पेशल जो है आपके यहाँ पर पचास क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्योंकि झारखंड की ये वैकेंसी है इसलिए झारखंड जीके से यहाँ पर स्पेशल तौर पर पचास क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। उसके अलावा दोस्तों मैथ की अगर मैं बात करूँगा तो मैथ से यहाँ पर मात्र दस क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। आप समझ लीजिए जिसका भी मैथ कमज़ोर है उसके लिए यहाँ पर प्लस पॉइंट रहने वाला है, क्योंकि मैथ से यहाँ पर मात्र दस क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, मतलब कि बहुत कम क्वेश्चन पूछा जा रहा है। उसके अलावा दोस्तों साइंस की अगर मैं बात करूँगा तो साइंस से मात्र यहाँ पर बीस क्वेश्चन पूछा जाएगा। नंबर ऑफ टोटल क्वेश्चन जो है एक सौ बीस होगा यहाँ पर, ठीक है ना। तो ये मैंने आपको सिलेबस के बारे में जानकारी दे दिया है। देखिए ये जो सिलेबस का पेज आप देख रहे हो ना, इसे मैं डाल दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पर, वहां पर जा करके आप टोटल जो है सिलेबस को आप अच्छी तरीके से देख सकते हो। और जिस प्रकार से आप सभी लोग रेलवे, एसएससी, बैंक की तैयारी करते हो ना, सेम वही सिलेबस है, यहाँ पर कोई अलग से क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। लोकल लैंग्वेज को लेकर के आप लोग बिल्कुल भी मत घबराइएगा। अगर मान लीजिए खोरठा, नागपुरी, संथाली लैंग्वेज आपको नहीं आता है तो नॉर्मली आप वहाँ पर हिंदी चूज़ कर लीजिएगा या फिर इंग्लिश चूज़ कर लीजिएगा और उसमें आप जो है पेपर दे सकते हो। सभी में थर्टी परसेंट नंबर लाने अनिवार्य है, तब जाकर के आपका जो है मेरिट सूची में नाम आएगा और तब जाकर के आप क्वालिफाई कर पाओगे। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग में फील्ड वर्कर के पद पर जो है ये भर्ती निकाली गई है, जिसमें कि जो कि ये जो भर्ती है ये झारखंड राज्य की तरफ से jssc के द्वारा, यानी कि झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा ये वैकेंसी निकाली गई है। I hope कि वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो।